तो भाई मैंने इस ईयरबड्स को आज पूरे दिन यूज़ करा है और इसमें मैंने मूवी भी देखी है, गाने भी सुना है और सारे एक्सपीरियंस करा, इसके जितने भी फीचर्स थे सभी फीचर्स को यूज़ करा। एक बार थोड़ा आपको साउंड सुनाते हैं, इससे साउंड कैसा प्रोड्यूस होता है वो सुन के बताओ दोस्तों कमेंट बॉक्स में आपको कैसा लगा। तो दोस्तों फाइनली मेरे पास Realme Air 6 Pro आ चुका है। आज हम करेंगे इसकी जल्दी से unboxing. इसके अंदर आपको डुअल डिवाइस कनेक्शन मिल जाता है, डुअल ड्राइवर्स मिल जाते हैं, बैटरी बैकअप अच्छा मिल जाता है और एल डैक का सपोर्ट भी मिल जाता है। तो सभी चीज़ के बारे में हम बात करेंगे। तो हम जल्दी से बॉक्स को ओपन करते हैं। भाई बॉक्स काफ़ी कॉम्पैक्ट है, कभी छोटा सा है, बढ़िया लग रहा है। जल्दी से निकालते हैं। सामने की तरफ ये लुक आता है पैकिंग में, और अगर हम इसे साइड करते हैं तो ये जो आपको केस देखने को मिल जाता है काफ़ी ग्लॉसी फिनिश के साथ है। सामने रियलमी की ब्रांडिंग है, बैक साइड में कुछ नहीं है। अगर हम इसे ओपन करते हैं तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे ईयरबड्स की क्वालिटी देखने को मिलते हैं। क्वालिटी भी और कलर भी काफ़ी अच्छा लगा मेरे को ये। साथ ही साथ दोस्तों इसके सामने लाइट है और साइड में आपको एक पावर बटन देखने को मिल जाता है कनेक्ट करने के लिए किसी भी न्यू डिवाइस से। नीचे टाइप सी का सपोर्ट है और जो ईयरबड्स है काफ़ी लाइट वेट है। इसके अंदर आपको छः माइक का सपोर्ट मिल जाता है, तो मुझे काफ़ी अच्छे लगे और कान के अंदर फिटिंग भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी देखने को मिल जाती है। और जो ये कलर है ना दोस्तों काफ़ी अच्छा है, मतलब है तो ब्लैक नहीं, ग्लॉसी टाइप का है, बट काफ़ी अच्छा लगा मेरे को। और डब्बे के अंदर आपको मिल जाते हैं ईयर टिप्स स्मॉल और बिगर साइज़ के, और साथ ही साथ टाइप सी केबल और एक पुस्तक जिसे मैं पढ़ना इम्पोर्टेंट नहीं समझता। इसको कनेक्ट करने के लिए आपको Realme Link app download करना होगा ऐप स्टोर या प्ले स्टोर से, और तुरंत ही ये हो जाता है दो मिनट के अंदर कनेक्ट। जैसे ही कनेक्ट करेंगे उसके बाद हम देखेंगे इसके ऐप के फीचर्स, तो काफ़ी ही मतलब ज़बरदस्त फीचर्स आपको मिल जाते हैं। एक फ्लैगशिप प्रीमियम नेक बैंड वाले फीचर्स इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे। जैसे कि बात करें यहाँ पे देखो noise cancellation का सपोर्ट है 50 डेसिमल का। साथ ही साथ इसमें आप noise cancellation को एडजस्ट कर सकते हो, स्मार्ट, मैक्स, माइल्ड, मॉडरेट, तो वो आपके हिसाब से एडजस्ट हो जाएगा। मुझे स्मार्ट वाला काफ़ी पसंद आया, तो आपके ऊपर है वो। और साथ ही साथ इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है साउंड इफेक्ट मोड, जो कि आता है पहले से ही क्लियर बेस पे। तो अगर आपको बेस सुनना पसंद है तो आप बेस बूस्ट या क्लियर बेस सुन सकते हो। मेरे को वोकल ज़्यादा पसंद है तो मैं वोकल सेलेक्ट करूँगा, और काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है। गोल्डन साउंड अभी मेरे को थोड़ा एक्सप्लोर करना होगा इसके ऊपर, मैंने ज़्यादा एक्सप्लोर करा नहीं है, देखेंगे इसको। और एक बार आप ये सुनो।
भाई स्पेशल ऑडियो है ना, इसका सबसे बेस्ट साउंड करता है, मतलब चारों ओर से आवाज़ आती है, बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस रहता है। तो भाई मैंने इस ईयरबड्स को आज पूरे दिन यूज़ करा है और इसमें मैंने मूवी भी देखी है, गाने भी सुना है और सारे एक्सपीरियंस करा, इसके जितने भी फीचर्स थे सभी फीचर्स को यूज़ करा। और मैं ये बोलूँगा जितने में मैंने इसे ख़रीदा है, यानी मैंने इसे चार हज़ार रुपये में ख़रीदा, अभी सेल है इसीलिए, तो चार हज़ार रुपये में तो भाई ये वर्थ इट है। बहुत ही बढ़िया साउंड क्वालिटी है, बेस भी आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं, बट मेरे को एक नेचुरल बहुत अच्छा लगा। 50 डेसिमल का इसके अंदर noise cancellation मिल जाता है जो कि बहुत अच्छे तरीके से वर्क करता है। और इसमें एक स्मार्ट noise cancellation भी है, उसे अगर आप एक्टिव करते हो तो वो अपने अकॉर्डिंग noise cancellation को एडजस्ट करता है, तो बहुत ही बढ़िया लगा। प्लस इसकी जो फिटिंग है ना वो बहुत अच्छी है, मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मैं इसे यहाँ लगाया तो ये काफ़ी अच्छी फिटिंग है, मतलब मैं कुछ भी कर लूँ तो ये निकलेगा नहीं। और प्लस में ये लाइट वेट है, तो लाइट वेट होने के कारण आप इसे लॉन्ग टर्म भी यूज़ कर सकते हो। तो अभी का मेरा जो एक्सपीरियंस है, मैं बोलूँगा भाई चार हज़ार रुपये अगर है और ये आपको चार हज़ार रुपये में मिल रहा है तो ये वर्थ इट है, आप इसे ले सकते हो, आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। और लॉन्ग टाइम जैसे मैं यूज़ करूँगा, एक इसकी वीडियो लेकर आऊँगा, लंबी वीडियो, कि मेरे को लॉन्ग टर्म में ये कैसी रही, इसकी battery life क्या है। बाकी फर्स्ट एक्सप्रेशन तो मैं यही बोलूँगा कि काफ़ी अच्छा है, दिखने में भी बहुत अच्छा, कलर भी बहुत अच्छा है और ग्लॉसी में आ जाता है। हाँ एक चीज़ है कि इसमें ये जो केस है स्मज आ जाता है, मतलब कि इसमें क्या है आपके फिंगरप्रिंट वगैरह आ रहे हैं क्योंकि ये ग्लॉसी में है, यहाँ पे रियलमी की ब्रांडिंग है। बट येस लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छा है और मैं तो बोलूँगा भाई आपका चार हज़ार का बजट है, आप इस सेल में इसे बाई कर सकते हो। और मैं आगे इन फ्यूचर शायद वन प्लस से इसका कंपैरिजन भी लाऊंगा, OnePlus buds 3 Pro से। तो देखते हैं भाई, आ, आप बताना कमेंट बॉक्स में, आप अगर आप इसे यूज़ कर रहे हो तो कैसा लगा आपको, और अगर आपके कुछ भी डाउट हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। और वीडियो पसंद आए तो लाइक जरूर करना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।